पवन सिंह का इतना खौफ भोजपुरी इंडस्ट्री में क्यों है? जी हाँ, आज हम आपको एक ऐसी न्यूज़ देंगे जिसे सुनने के बाद आप कहेंगे कि भोजपुरी इंडस्ट्री में सही में पवन सिंह का खौफ चल रहा है। तभी तो पवन सिंह का तीन महीने पुराना गाना ट्रेंडिंग में आया और फिर किस तरह से उसे प्राइवेट करके खेसारी लाल यादव का गाना ट्रेंडिंग में लाया गया। तो चलिए आपको बताते हैं लाल घाघरा, जो कि पावर स्टार पवन सिंह का जब ये गाना रिलीज़ हुआ था तो पूरी तरह से तहलका मचा कर रखा था। काफ़ी दिनों तक ये गाना नंबर वन की ट्रेंडिंग पोजीशन पे था। अब इसके लिरिक्स वर्जन को भी रिलीज़ किया गया और जैसे ही इसके लिरिक्स वर्जन को रिलीज़ किया गया ये ट्रेंडिंग में आ गया। अब भाई इसी वक्त खेसारी लाल यादव का सॉन्ग भी रिलीज़ किया गया जो कि सारे गामा हम भोजपुरी से था और आप सभी जानते हैं कि लाल घाघरा भी सारे गामा हम भोजपुरी से ही था। अब ऐसे में सभी ये जानते हैं कि बद्री झा से खेसारी लाल यादव की ज़्यादा जमती है। खेसारी लाल यादव के द्वारा ही ऐसा कहा जा रहा है कि उनके द्वारा ही इस गाने को प्राइवेट करवाया गया ताकि ये गाना ट्रेंडिंग से हट जाए और फिर उसके एक दिन तक इस गाने को प्राइवेट किया गया और खेसारी लाल यादव के गाने तेल को अच्छा खासा टाइम मिल गया ट्रेंडिंग में आने का। इसके बाद इस गाने को दोबारा रिलीज़ किया गया और फिर ये गाना ट्रेंडिंग में आ गया। ये देखकर सभी चौंक गए क्योंकि ये गाना नंबर थ्री की पोजीशन पे ट्रेंड कर रहा था। फिलहाल ये गाना 25 पोजीशन पर ट्रेंड कर रहा है म्यूज़िक सेक्शन में। लेकिन भाई मानना पड़ेगा कि पवन सिंह का इतना बड़ा खौफ है कि लोग उनके खौफ से उनके गाने जो कि तीन महीने पहले रिलीज़ किए गए गाने को दोबारा रिलीज़ लिरिक्स वर्जन में किया गया और फिर उसे ट्रेंडिंग में आते देर न लगी और इसे प्राइवेट भी कर दिया गया कि इस डर से कि कहीं पावर स्टार पवन सिंह के फैंस इस गाने को भी नंबर वन पोजीशन पर ना ट्रेंडिंग में ला दें। इस वजह से खेसारी लाल यादव के गाने को अच्छा परफॉर्मेंस करने का मौका मिल गया। लेकिन जैसे ही इस गाने को फिर रिलीज़ किया गया, यानी कि वीडियो को फिर लाइव किया गया, वैसे ही फिर इस गाने ने ट्रेंडिंग में अपनी पोजीशन बना ली। अब भाई जो खेसारी लाल यादव के फैंस हैं वो सर पकड़ के बैठेंगे नहीं तो करेंगे क्या। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।